अस्सलाम वालेकुम friends, welcome back to my channel. आज मैं आप लोगों के लिए कुछ अलग सा वीडियो लेकर आई हूँ और मैं उम्मीद करती हूँ कि ये आप लोगों के लिए हेल्पफुल रहे। ये मेरे लिए तो बहुत हेल्पफुल रहा है। आज मैं mango box का रीयूज़ करने वाली हूँ, जिसे हम बेकार समझकर फेंक देते हैं। आज बस उसी कबाड़ से जुगाड़ करेंगे। ये आप लोगों को अमेज़ोन या फ़्लिपकार्ट पे आसानी से मिल जाएगा, लेकिन हमें, हमने इसे घर में बनाया है। आप लोग भी इसे आसानी से घर में बना सकते हैं। तो आ, मैंने इसे एक मैं जब हम मैंगो आम वगैरह घर में लेकर आते हैं ना तो इस तरह से बॉक्स में आते हैं तो हम वो तो यूज़ कर लेते हैं, खा लेते हैं, मगर उसके बाद में बॉक्स का क्या करना, बेकार समझ के, कबाड़ समझ के इसे हम कचरे में फेंक देते हैं। तो इसका जो ये cardboard होता है ना, ये भी बहुत मज़बूत होता है। तो इससे हम कुछ ना कुछ हमारे घर में रीयूज़ कर सकते हैं, कुछ ना ऑर्गेनाइज़र बना सकते हैं। तो बस मैंने आज उसी का यूज़ करके एक ऑर्गेनाइज़र बनाया है अपने किचन के लिए। आप लोगों ने मेरे थंबनेल में तो देख के अंदाज़ा लगा लिया है कि मैंने इसे क्या बनाया है इससे। तो बस चलिए ज़्यादा बातें ना करते हुए मैं वीडियो को स्टार्ट करती हूँ, शुरू करती हूँ। तो इस तरह से मैंने एक बॉक्स ले लिया है, बस ये खाली इसका मैं यूज़ करूँगी। तो उसको मैंने अभी खाली कर लिया। खाली करने के बाद में अच्छी तरह से मैंने अंदर से इसे साफ़ कर लिया है, क्योंकि इसमें घास वगैरह थी ना, तो उसे मैंने साफ़ कर लिया, नीचे से इसे खोल दिया क्योंकि मुझे इसे सेलो टेप लगाना है। तो बस अभी इसकी जो कि इसकी जो साइडें हैं ना, इसकी जो किनारे, इसको भी मैं कट कर लूँगी। ये मुझे यूज़ नहीं करना है, इसके लिए मुझे बीच बीच का हिस्सा सिर्फ चाहिए इसका। तो इसकी जो साइड है ना, इसे मैं कट करके इसे इस तरह से निकाल दूँगी। निकालने के बाद में इसका भी मुझे यूज़ करना है तो इसे साइड में मैं रख दूँगी। और पहले इसको मैं पीछे के जो ये खुला हुआ है ना, इसे सेलो टेप से स्टिक कर दूँगी। और मैंने जो मैंने जो कटिंग किया है, स्टिक किया है ना, उसकी ज़्यादा वीडियो मैंने नहीं ली क्योंकि वीडियो ज़्यादा लंबी हो जाएंगी तो आप लोगों को भी देखने में बोर होगा। तो बस जो मैंने स्टिक करने की वीडियो थी ना, कटिंग करने की, वो ज़्यादा नहीं ली है। तो बस इसे मैंने भी सेलो टेप से स्टिक कर दिया है, चिपका दिया है अच्छी तरह से। ये नीचे से मज़बूत हो गया है, बिल्कुल भी खुलेगा नहीं। और इसका जो भी अंदर का ये जो हिस्सा है ना, नीचे का इसका बेस, इसके आप लोग बीच में देख सकते हैं थोड़ा गैप दिख रहा है, तो इसके अंदर मैं एक cardboard लगा दूंगी इस तरह से और इसे लेवल कर दूंगी। तो इसे भी मैं सेलो टेप लगा के स्टिक कर दूंगी ताकि ये एक लेवल में आ जाए और बिल्कुल भी ख़राब नहीं दिखेगा ये। इस तरह से मैंने इसे सेलो टेप से लगा चिपका दिया है और ये पूरा एक लेवल में आ गया है। और इस तरह से अभी मैं बीच में भी मुझे स्टैंड लगाना है ना, तो इसके लिए भी मैं ये बीच का जो हमने साइड का निकाला था ना, उसका यूज़ करूँगी। तो ये थोड़ा छोटा हो रहा है तो उससे भी मैं कट करके बड़ा कर लूँगी। और ये डिज़ाइन पेपर का मैं यूज़ करने वाली हूँ इसे पूरा कवर करने के लिए। इस तरह से ये मैंने लिया है डिज़ाइन पेपर, तो इससे मैं कवर करूँगी पूरा। और अभी यहाँ पर मैंने इसे नाप ले लिया है, मुझे अंदर पहले स्टिक करना है ना, तो उसके लिए मैं ऊपर से इसको नाप ले रही हूँ। नाप मेज़रमेंट लेके पूरा कट कर लूँगी।
इस तरह से मुझे काटना है। तो आप लोग भी इसे घर में बना सकते हैं। ऐसे ही थोड़े जो, जो कबाड़ चीज़ें पड़ी होती ना, उससे हम कुछ ना कुछ जुगाड़ करके अपने घर को ऑर्गेनाइज़ कर सकते हैं। तो क्यों हम इसे बेकार में फेंकें? तो बस मैंने भी इसी का यूज़ करके अपने घर के लिए एक ऑर्गेनाइज़र बनाया है अपने किचन के लिए। तो अब यहाँ पर मैं इसके ऊपर पेपर टेप लगा रही हूँ ताकि इसकी किनारियाँ अच्छी स्मूथ हो जाए। कवर लगाने से पहले मैं पेपर टेप लगा दूँगी ताकि मैं पे, जब पेपर इसके ऊपर डिज़ाइन पेपर लगाऊँ ना तो ये ख़राब नहीं दिखे। तो बस अभी इस तरह से देख सकते हैं आप लोग, मैंने इसे अंदर से लगा दिया है। अभी सारी साइडों में मैं इसे लगा, साइड इसकी लग, लगा दूँगी अंदर जितना भी है ना। और मैं इसे वाइट भी रख सकती थी, लेकिन मुझे वाइट नहीं रखना था क्योंकि किचन में रखना है ना, तो ये थोड़ा गंदा यूज़ कर, थोड़े दिन यूज़ करने के बाद में गंदा दिखेगा। इसके लिए मैंने इसे थोड़ा सी डार्क कलर लिया है। और अभी ऊपर भी मुझे स्टैंड लगाना था, मुझे ऊपर खाली लग रहा था, तो मैंने एक कीबोर्ड का जो बॉक्स होता है ना उसका यूज़ किया है। तो इस तरह से मैं ऊपर रख के उसे कट, उसका जो ऊपर का ढक्कन था ना उसे कट काट के निकाल दिया। और पीछे से थोड़ा मुझे छोटा लग रहा था ना, पूरा लेवल में नहीं आ रहा था, तो इसको मैं कट करके पूरा लेवल में कर दूँगी, तो ये पूरा ऊपर से उसके साइज़ का हो जाएगा इस तरह से। और अभी इसका साइड का भी थोड़ा खुला दिख रहा है तो उसको भी मैं कवर कर दूँगी। <clears throat> तो मैंने एक साबुन के बॉक्स का यूज़ किया है, तो इसको भी कट करके मैं यहाँ पर स्टिक कर दूँगी ताकि एक लेवल में आ जाए इस तरह से। जब तक इसे कट कर रही हूँ, स्टिक कर रही हूँ, तो आप लोग प्लीज़ वीडियो पसंद आ रही होगी तो एक लाइक कर दीजिएगा और मेरे चैनल पे पहली बार आए तो प्लीज़ सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा और कमेंट करके बताइएगा आप लोगों को मेरी वीडियो कैसी लग रही है, और प्लीज़ साथ में शेयर भी कर दीजिएगा वीडियो को। तो इस तरह से मैंने इसे स्टिक कर लिया, डबल कर लिया ताकि अच्छी तरह से मज़बूत हो जाए। इस तरह से आप लोग देख सकते हैं ये एक लेवल में आ गया है। और इसको अभी मैं कवर कर दूँगी। तो कवर करने के लिए मैं अभी इसका मेज़रमेंट ले रही हूँ, मुझे कितना चाहिए। इस तरह से पूरा इसके ऊपर भी मैं कवर कर दूँगी ताकि ये पूरा एक जैसा दिखे। और उसको कवर करने से पहले मैंने यहाँ पर न्यूज़पेपर को फेविकोल लगा के इसके ऊपर स्टिक कर दिया ताकि अच्छी तरह से अंदर से मज़बूत हो जाए, क्योंकि मैंने यहाँ पे जॉइंट किया है ना जो पीछे छोटा साबुन का cardboard लगा के, तो हिले डुले नहीं, उसके लिए मैं इसे पेपर से अच्छी तरह से न्यूज़पेपर से स्टिक करके मज़बूत कर लूँगी। उसके बाद में मैंने यहाँ पर इस तरह से पेपर चढ़ा दिया, इसके ऊपर कवर कर दिया, तो ये अच्छी तरह से मज़बूत हो गया। और उसके इसको मैं भी ऊपर की तरफ रखूँगी। और बीच का भी मैंने यहाँ पर तैयार कर लिया है इस कवर करके इसे इसके नाप का बनाकर। और अभी इसको इसके ऊपर खड़ा करने के लिए मुझे स्टैंड चाहिए, तो मैं जो भी ये cardboard बचा है ना इसकी पट्टियाँ काट कर चारों कोने इसके तैयार कर लूँगी ताकि मुझे इसके ऊपर ये अच्छी तरह से टिक जाए ये।
और पीछे की तरफ मैं कुछ नहीं लगाऊंगी, साइड में बस अभी कवर चढ़ा दूंगी। और यहाँ पर मैंने अभी चार पट्टियाँ इसकी अच्छी मोटी मोटी बना ली है ताकि ये अच्छे अच्छी तरह से इसके ऊपर टिक जाए, बीच का जो हमारा स्टैंड है। और इसको अभी पूरा मैं तैयार करके आप लोगों को फाइनल लुक इसका बताऊंगी, ताकि इस तरह से चारों कोने इसके लगा दूंगी और फेविकोल से ही इसे स्टिक करूंगी ताकि अच्छा मजबूत हो जाए। और ये आप लोगों को लग रहा है कि ये ज़रा भी आ, हल्का पतला नहीं है, एकदम मोटा है और एकदम मजबूत है, बिल्कुल भी हिलेगा डुलेगा नहीं। आप लोग इसमें आराम से जितना चाहे सामान इसमें रख सकते हैं अपने किचन का। तो बस इस तरह से देख सकते हैं आप लोग, मैंने इसके चारों कोने पे इसे पट्टियाँ स्टिक करके इसके बीच का जो स्टैंड है ना वो इसके ऊपर टिका दिया है। और ये मेरा फाइनल लुक है, इसका पूरा तैयार हो चुका है ये। इस तरह से हम इसे अपने किचन में यूज़ कर सकते हैं। तो मैं मैं तो मेरे किचन में ही यूज़ करने वाली हूँ, आप लोग दूसरी चीज़ों के लिए भी यूज़ कर सकते हैं इसे। और अभी इसका ये मैं आपको इसमें सामान रख के दिखा रही हूँ, मैं कितना इसमें सामान मैंने रखा है। मेरे जितने भी किचन में जितनी भी मेरी बॉटल्स थी ना, मसाले वगैरह की, चाय की पत्ती हो गई, शक्कर, मतलब जो भी आ, मेरी बॉटल्स थी ना वो इसमें आ गई थी। तो इस तरह से, और मैं इसे छोटा भी बना सकती थी, लेकिन मेरी जो बॉटल्स थी ना वो ज़्यादा थी। आप लोग देख सकते हैं मैं पीछे भी पीछे की तरफ भी रख रही हूँ ताकि मुझे दो लाइन मिल जाए आगे भी और पीछे भी रखने के लिए। तो इसके लिए मैंने इसे बड़ा बनाया है, मुझे बड़ा ही यूज़ करना था। तो इस तरह से आप लोग ये, मैंने तो आधा आधा किलो के बॉटल्स यूज़ करी है, तो आप लोग देख सकते हैं कितना मज़बूत है ये, बिल्कुल भी हिलेगा डुलेगा नहीं एकदम। मैंने नीचे भी इसके पैर नहीं लगाए, मैं नीचे भी लगा सकती थी, लेकिन मैं मेरी बॉटल से ज़्यादा थी ना, इसके लिए मैंने इसे नीचे ही मेरे किचन के प्लेटफॉर्म पे रखना है, इसके लिए मैंने नीचे स्टैंड वगैरह नहीं लगाया है। तो मैं इसे साइड में रखूँगी। और आप लोग देख सकते हैं मैंने इसमें कितनी सारी बॉटल रखी है, आगे भी रखी है पीछे भी रखी है, दो लाइन मैंने इसे बना दिया है। तो मेरे सारे किचन के उसमें बॉटल्स आ गई है। मेरी सारी ग्रोसरी इसमें स्टोर करके मैंने रख दी है। तो आप लोग भी इसे बना सकते हैं अपने घर में। और प्लीज़ कमेंट करके ज़रूर बताइएगा आप लोगों को मेरी ये वीडियो कैसी लगी है। और वीडियो पसंद आई होगी तो प्लीज़ लाइक ज़रूर करिएगा, और चैनल पे पहली बार आए तो प्लीज़ सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा। और ऐसी ही अच्छी वीडियो के लिए फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।